है है ओके गुट मॉर्णिंग सभी को अब ही हम लोग देखने बाले हैं कि इस टैड का चैप्टर टू लेकिन आपको बताते हैं और याद दिलाते हैं इस टैड का मतब क्या होता है इस मतब होता है इस्टेट का डेटा उसका को लेक्षण उसका प्रर तेसंटीशन कर्लिए की उसका लग जो अगला थी आखले न जा रहे हैं कि दैटीज कॉल्ट कि अए झा पैणिक मेर्णे में you में यहां पर अनलेसिस पॉर्शन या पर गुषिम है अब हमने डेटा कर लिया अपने पास डेटा आ गया इसटाट का तीन रूप में इंडिविजवल सीरीज डिस्किरीट सीरीज कॉंटिनल सीरीज ठीक है तीन रूप में आ गया अब हमें उसके उपर क्या पुछेगा मीन मेडिय निकालो मौड निकालो जो भी उखालात है एनलेसिस तो इसमें हम लोग क्या करते हैं ऐसे डियाग्राम बनाना इनलेसिस को लिप करके इस टैट्स में जो डेटा होगा यूनि वेडियेट डेटा अदुफरा लिखना अधाई वेडियेट डेटा देटा अधाई वेडियेट डेटा कि देखो हाँ हम लोग जो देखने जा रहे हैं बेसिकली क्या देखने जा रहे है एनलेसिस और आनलेसिस आफ डेटा डेटा के लिए पर इसके उपर फ़र्दर श्टेडी करना यह जी अनी मतलब एक वेडियेबल युनी मतलब होता है एक वेडियेबल जब एक वेडियेबल का डेटा हो जैसे आप सब जितने पिस्टुडेंट है सब का हमने क्या रिकाउड कर लिया marks in mathematics बस x का मतलब क्या है marks obtained in mathematics किसका कितना कितना नंबर है सब लिख लेंगे तो होगा univariate मतलब। दो विरिडिल का डेटा एकस और वाइस सिथ्टोडवेंट का नमबर एकस एकॉंड का नमबर दो नाव गविडियवल यूनि वेरियएट जो डेटा है इसके ऊपर कि आणलेसिस करने का कि दो चैप्टर सक्केंड। और, चेप्टर थर्ड, यह चेप्टर 1 पर ले अब तक, इब आगे बताने जा रहा हूँ, हाज अगो शीटल विडाब्र5, माद विडाद इसके उपर इनलेशिच बना record क्या रहा हूँ, में से रहा हूँ, फार्य विडासिच मोस और सब का हैट तो सेम नहीं होगा किसी का जदा हो किसी का कम उसको बोलते हैं वेरिएशन इन हाइट इसके ऊपर दो चैप्टर है मैं सौर्ट में लिखता हूँ चैप्टर सेकेंड में क्या परना है इलेटेज और Chapter 3 में क्या पढ़ना है? Variation अगर single variable का data एक्स एक्स का average क्या है? एक्स में variation क्या है? मालों सब का height आ गिया Average Height में variation क्या है? तो Chapter 2 में पढ़ेंगे Average, 3 में क्या पढ़ेंगे? variation मालों की सब का income बहुत सारे लोग है मंथली income के यह बाहुत कम है मालोमस की बात है हम क्या निकालेंगे MaKs इसका भी 50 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 सबका 50 ही है तो सिंगल वेडियेबल है उसके ऊपर आप दो तरह का एनलेसिस करोगे इसको डीटेल में हम लिखेंगे आगे भी और जो इसके ऊपर एनलेसिस करने का चैप्टर नमबर है फोर मतलब अगला जो तीन चैप्टर आने बाला है जिससे बीस कोशन आएंगे चैप्टर सकेंड थर्ड मिलाके पंदरह चैप्टर फोर से कम से कम पांच इस पॉर्शन से बीस नमबर के कोशन आएंगे तो चैप्टर सकेंड थर्ड फोर का मैं बैगरॉंड बता रेता हूं चैप्टर फोर का नाम है जब दो वरिवल होता है ना उसके बीच हम क्या स्टेडि करते हैं दिलेशन को निगेटिव ओके यही सब चीखेंगे और निगेटिव है तो हर कमोडिटी का जो निगेटिवीटी होगा एक जिसानी होगा कहीं पर इसको बोलते हैं को डिलेशन का स्टेडि करना अच्छा अगले साल प्राइस होगा 50 रुपया इस साल मालों कौन पर चल रहा है 2022 कि अंत समय आ गया है मालों दिसंबर आ जाएगा तो हमनों क्या डिसाइड करता है इस साल तो जो हो गया हो गया अगले साल प्राइस हम कितना रखेंगे 50 रुपया तो एस्टीमेट करो कि डिमांड कितना होगा कैसे पास डेटा को लेके आ का लाता है डिग्रेशन अनलैसिस इकोनमिक्स में नाम सुना होगा आपने डिमांड फ्रकास्टिंग यह वही चीज़ है तो जो चैप्टर फोर है दो वेडियेबल के ऊपर डेटा होगा उसके बीच में रिलेशन क्या है यह स्टेडी करना को लेशन का लाता है एक वेडिय अनलैसिस को सन्य भी में रेटा दिया कि रेलेशन को स्टेडी करेंगे तो को लेशन एक टो एश्यमेट करेंगे तो एडिग्रेशन यह एवेडेशेज वेडियेशन अब हमें जो पढ़ाही करना है हम उस चीज़ को लेकर चल रहा है चैप्टर कौन सा सब्सक्राइब का जो भी एक variable है उसका निकालना है average. इस chapter का जो नाम है आपके आपके book में जो main नाम है उसका main नाम है measures of central tendency the measures of central tendency या measures of averages central tendency या measures of आपरेजेज या इसकों बोलते हैं एवरेज औफ फर्स्ट ओर्डर एवरेज ओफ फर्स्ट ओर्डर या मेजर्स ओफ कंसंट्रेटेड वैल्यू या मेजर्स ओफ यूनिफॉर्म वैल्यू एक ही चीज के अलग-अलग नाम है जैसे तुम्हारा नाम सिंगल थो यह न होगा स्कूल का नाम कुछ हो और घर का नाम चिंटू ठीक है तो जो भी है तो बैकती वही है अलग-अलग नाम होता है ना तो वह एक ही चीज उसके इतने सारे नाम है और सबसे जो में नाम है आपके बुक में लिखा है लेकिन सही कहा आपने में नाम यहीं है इसी नाम से यह फेमस है ज्यादा ठीक है अब्रेज नाम से फेमस है तो मेजर सब सेंट्रल टेंडेंसी एब्रेज एब्रेज आप फर्स्ट ओर्डर कंसंट्रेटेटर वैल्यू यूनिफॉर्म वैल्यू सब एक ही है हम लोग क्या करते देखो सब का माक्स अलग-अलग है एक सिंगल वैल्यू निकालना सबको सबको मिलाके एक सिंगल वैल्यू निकालना और वो सिंगल वैल्यू किसको करेगा सबको कि इसको को बोलते हैं अच्का कि एइज अवर अर्शचांड और पर सकेंड और इसको लिख लेते अब्ड आपको अगरे सब्सक्वीं निकाल यह नहां एक्षड वैल्यू कितना उपर कितना तो बहुत सारे नाम है फिलाल जब उसको परेंगे तब लिखेंगे अभी हम लोग नाम बात करें अब्रेज का इसका पास होगा हम क्या बोला है लगभग सब का जो मार्स है पचास है लगभग बोला हूं और यह नाम हो गया अब जो एवरेज है जो हमें पढ़ना है इस चप्टे के अंदर यह बच्ची दो तरह होता है ऐसे एरो लगा ना दो तरह के एवरेज होते हैं 11 על को 24 सी दो तरह का एवरेज होगा एक होगा दूत मैफमेट कल झाल। अधुफरा जो एवरेज का नाम है कतीक पोजिस्टनल पोजिश्टनल एबरेज, मैथमेटिकल एबरेज, पोजिश्टनल एबरेज, मैथमेटिकल एबरेज में, जो आपको पढ़ना है, उसमें तीन नाम है, अगम सौर्ट में लिखे तो AM, GM, HM, फूल फॉर्म इसका, AM का, एरिथमेटिक मीन, एरिथमेटिक मीन, GM का फूल फॉर्म, जोमेटिक मीन, यह GM, और इसका फूल फॉर्म है, जीओमेटिक मीन, यह, जीओमेटिक मीन, और हम का मतलब है, हार्मोनिक मीन, हार्मोनिक मीन, मैथमेटिक का इबरेज में यह तीन नाम है, और जो पोजिशनल है, इसमें कौन-कौन से नाम है, देखो, तो इसमें एक नाम है, यहां मैं लिखता हूँ, पार्टिशन वेल्यूज, किसको बोलते हैं पार्टिशन वेल्यूज, जो पार्टिशन करें, इसमें करें कौन पार्टिशन करें, इसमें करें करें से पार्टिशन वेल्यूज, इसमें करें से नाम है, वो सब कहलाता है पोजिशनल मेजरमेंट जिसमें नाम है मीडियन कॉर्टाइल्स कितने होते हैं तीन चार भाग में बाटनें बाल के क्वाटाइल बोलेंगे टोटल क्वाटाइल कितना होता है तीन Q1, Q2, Q3. अब Q2 क्या होता है? मीडियन का एक वाली होता है. परसेंटाइल्स इन सब को बोलते हैं पार्टिसन वैल्यूज यह होगा परसेंटाइल्स इसमें एक नाम और है मौड रफली इस चेप्टर को आप होत पहले परे होंगे मीडियन मौड का चेप्टर मीडियन मौड अच्छा सिरफ मीडियन किसको बोलते हैं मीडियन मौड तो अगर मैं बात करूं मीडियन मतलब अच्छा चलो मैं बोलता हूं दो चार पांच तीन नंबर है दो चार पांच इसका मीन निकालो क्या करोगे तीनों को जोर के तीन से आपने एम निकाला क्या निकाला एम जो होता है उसको मीन बोलते हैं जोर केंट्मेट्रिक मीन तो जब कभी ऑप्स्वनाइगा मीन मीडियर मोड तो मीन का मतलब मीन का मतलब ये जा ना ये ए मैत्मेट्रिक मीन बढ़ सब्सक्राइब को सबस्क्राइब निकालों निकालो तो तो आलग मीन का मतलब है कि कैसे निकलता है तो बता देगा इसे का सब को मतलब ठीक है mathematical positional positional क्यों जो बिलकुल middle position पोगा उसको median बोलेंगे जो one-fourth position पोगा one-fourth position पे क्या बोलेंगा बोलो quartel one बोलेंगे जो three-fourth position को होगा quartel three बोलेंगे इसका नाम है इसको बोलेंगे जिसका frequency highest होगा एक खास पोजिशन को इंडिकेट करता है लेकिन यह सब ऐसा नहीं है यह सब mathematically निकालना पड़ेगा इन सब के mathematical formula उसी से यह निकलेगा ठीक है तो लिख लिए आप नहीं है इस chapter में हमें amgm hm median quartel decimal percentile और मौड का पढ़ाई करना है mathematical में दिखेंगा हमलों 5 एक लास में स्टुडेंट है एक उपांच में नमर मिला एक जीरो मिला एक को दस मिला एक को 20 मिला ठीक है ऐसे चाल स्टुडेंट है यह मांक्स है मैं बोलता हूं चलो average निकालो average तो क्या करेंगे जीरो को consider करेंगे कि नहीं करेंगे अब लो फर्क्या जीरो लेना हटा तो साइड कर दो बाकितीन से निकाल लेते हैं तो सही है बिलकुल नहीं हर एक वैलू को आपको consider करना ही पड़ेगा mathematical average को निकालने के लिए सभी observation चाहिए एक observation भी missing है या नहीं है तो mathematical calculate नहीं होगा पचास वेलू है तो पचास ओका यूज़ोगा तो mathematical average कि होता है based on all values based on all values बट जो पोजिशनल आण वो सभी को पर बेश्ट नहीं होता है कि यह figure missing है कि मालोग कि यह 4 है ऐसे है मैं बोलता हूं यहांपर कि यह figure missing है इसका नहीं निकलेगा किस नहीं निकलेगा अगर मैं आपको बोलता हूं कि यह एसेंडिंग ओर्डर में है यह दो-दो फिकर मिसिंग है लेकिश में कितना होगा इसका सिक्स निकल गया मतलब जो मीडियन है या जो पोजिशनल एबरेज है उस सब के उपर बेस्ट नहीं है कुछ भैलू नहीं भी यह तब भी निकल जाता है लेकिसका इत्मेटिक मीन नहीं है सब को जोड़ना है का दो-दो नहीं है मीन इसका नहीं निकलेगा दोनों में क्या दिफेरेंस या जाहिए सब ही जाहिए सौट में इसको मैं लिखता हूं इसका मतलब क्या हुआ होगा है आप क्या करोगे ऐसे लाइन खीचा थे लाइन के और यहां लेको नॉट बेस्ट अन अल वैल्यूज बताओ पहला पुर्ण समझ मागया यह समझ मागया एक पर और इतना भी अच्छा नहीं है मैंने क्या का एबरेज निकालना हो तो सभी वैलू को पर यह बेस्ट होता है अगर पचास बैलू यूज होता है कल्कुलेशन में अगर एक बैलू भी मिसिंग है तो मैंतिमेर्ट के लेबरेज कल्कुलेट नहीं होगा अभी देखा था आपने इतना लिए उन पर पर बेस्ट होता है तो सभी पर बेस्ट नहीं होता है मिल निकल गया काहां मेडियल पोशिचन पर आगे यह मतलब है कि अब दुफर के है कि आ पढ़न लिखें जो आपको अपने आपी समझ माह जाएगा कि नौ प नौ आट कैलकूलेटेड, not calculated, not calculated graphically और यह लीखो क्यालकूलेटेड, classified graphically सेकेंड पॉनींट बताओ खीक है क्या कोई दिखत है ओके सबस्क्राइब गया ध्यान से बताओ जो पोईशनल एवरेज है कैलकुलेटर ग्राफिकली यह बताओ पार्टिशन वैल्यूज पार्टिशन वैल्यूज किस ग्राप साता है मीडियन, क्वार्टाइल, देसाल, परसेंटाइल किस ग्राप से ओजाईब से एस्पेफली कौन सा ओजाईब मौड किस साता है मौड इस्टोग्राम से देख लो जितने भी यह बहलू है सब ग्राप से निकलता है लेकिन एम, जी, एम, एचम कभी ग्राप से नहीं निकलता तो second point ही आ गया अब यह सब question पूशा गया जहां में क्यासे पूशेगा which average ऐसे पूशेगा which average is not calculated graphically mean, median, mod बोलो mean यह सीधा पूशेगा which average is calculated graphically mean, median, mod last option क्या दिया जाएगा median and mod क्या बोलोगे median and mod calculated graphically question जो आएगा तो आपने आप बना दोगे बसे लिखते जो इसके बाद यह पॉइंट लिखते है रिजिद्ली डिफाइंड मैथमेटिकल एबरेज रिजिद्ली डिफाइंड और यहां लिखोगे मे और मे नॉट नॉट और रिजिद्ली डिफाइंड कल आपका 8-10 एक्स्ट्रा क्लास है एकॉंट का ठीक है सिर्फ एकॉंट किया क्या कल एक्स्ट्रा क्लास है एकॉंट का 8-10 बहे तक ठीक हाँ टाइम टेबल में तो नील है ना टाइम टेबल में तो क्लास नहीं है यह अन ओफिसल क्लास लग रहा है so no it is dealing defined किसको बोलेंगे जैसे मैं ने किसी से stateography बोला रोहित है तो मैं भोलोंगा फिर से सोच के बोलो नाम क्या है तो दोबरा मिलेगा भी टाल on वालोगों वह थो यह टिस्री अंब है बिड है युद सब्सक्राइब निकला तो पांच निकला तो पांची रहेगा यह कभी पांच आएगा अशानी होगा बड़ जो पोजिशनल है और रिजिड हो भी सकता है रिजिड नहीं भी हो सकता है जिसका फिरक्वेंसी होता है इतना तो पता होगा इसका फिरक्वेंसी सबसे बड़ा फिरक्वेंसी 20 है जहेका भी 20 है पांच भी हो गया और चे भी हो गया तो दो दो हो सकता है तो इसके बाद बताते हैं एक होता है जी चलो मैं लिख देता हूं यहां पर आएपकते जफ्पह एक्स्ट्षरी मेर्ड बीज आएपकते डभाई एक्स्ट्रय मैम इसके अनियो कि कश दो आएपकते ड़े ट्रीम ृऌ यहां लृफागें सबसे पहला तो यह extreme values होता क्या है थोरा समय ने एक बार किया था किसी को याद हो तो बताओ extreme value किसको बोलते हैं हाँ सबसे कम और सबसे ज़्यादा extreme value का मतलब smallest value and largest value को बोलते है एक्स्ट्रीम वैलिव तो बताओ कर दो इंगज बोलो कि अभी सका मीन कितना है अभी निकालो पचास बीस सत्तर असी को तीन से डिवाइड कर दो 26.66 ठीक है दस बीस पचास अभी इसको लिखना मत आप लिखना मत अभी इसका मीन कितना रहा है 26.66 यह बता इसका अभी मीडियन कितना मीडियन 27.65 और अब चेंज करते हैं मेडियन कितना इसको और एक्सरीम कर देते हैं मेड इसको और एक्सरीम कर देते हैं मेडियन साथ अब बता अब मीटन कितना अब मीन कितना मेन साथ प्लस बीस प्लस पांच पचासी डिवाइट में तीन 28. 28.33 बात समझ मैं एक्स्ट्रीम वैलू में चेंज करोगे तो मैथमेटिकल इसको लिखने के जो अतनी था बस समझने के लिए मैंने समझादें तो एक्स्ट्रीम वैलू का मत्तब लाजस्ट वैलू एंड श्मॉलेस्ट वैलू उसमें कुछ चेंज करोगे तो तो एम जी एम एचेम पर फरक पड़ेगा बट मीडिन पर कोई फरक मीडिन कहां होता है बीच में सबसे ज्यादा और सबसे कम वहां पर कोई चेंज होता है इसको क्या फरक पड़ेगा बता यह लाइन एक लाइन है फीक में कोई बैठा हुआ है इसको मैं थोरा पड़का से बीच नहीं आएगा यह चंज क्रोंगे तो इसophone क्कुई पड़ेगा घुक है तो यहां पर यहां पर मीडियन और मोड के उपर एक्स्ट्रीम वैल्यू का फरक नहीं परेगा लेकिन एक चीज़ में यहां पर टिक करता हूं मीडियन पर टिक करना अब मैं कोशन पूछ रहा हूं । तो चीज अपरेज इस नट एक्स्रीम पर यहां कोशन में उपरेज इस नट इस नॉट अपरेज इस नॉट जरूर मीडियन एंड मौड तहीं के अब सुना लास्ट वीच एव्यर्ज इज नट एफेक्ट्रय मैं मीडियन मौड तेके अब हम आपको मीडियन और मौड में सोण कोई कोई नहीं फारा होता है यह होता है यह हो है यह वी जैए यह जब बी होगा और सी होगा तो निकल जाएगा लगो सकता है कभी कभी उसके इसमें मौड ना निकले मालो जैसे मैंने क्या कहा यह देखो एसेंडिंग और में धियान पर देखना यह सब क्या है एसका मीन तो बिलकुल निकल निकलेगा इसका मीडें कितना होगा मीडें यहां पर एसेंडिंग और में 20 हो सकता है यह इसके बाद यह वह हो क्यों निकल भी होता है तो में यह नहीं पता है तो मॉर्ड निकालना मुस्किल है तो मीडियन मॉर्ड में से कोई चूज करना एक किस बढ़ ऊपर सही में नहीं फरक पड़ता है तो क्या होगा इस इसलिए ध्यान रखना तो यह चोईस के ऊपर है, तो मिदिन पर टिक लगा लो और इस टिक का मतलब आप ही समझोगे, दुफड़ा कोई देखके नहीं समझेगा, इस टिक का क्या मतलब है, या फिर ठीक नहीं लगाना है तो इस्टार लगा लो, स्टार लगा लगा लो, कंडिशन अपलाई, इसका मतलब क्या है स्टार मतलब, मौड और मीडियन और मौड में अगर चूज करना हो, तो क्या चूज करोगे, मीडियन, तो एक्स्ट्रीम वेले सुखको कोई फरक नहीं पढ़ता, और एक लास्ट पॉइंट लिखते हैं, लास हमने क्या किया, इस साइड वाले का अलग निकाला, जो इस्ट्विएंट है, उधर का अलग निकाला, तो क्या ऐसा को तरीका है कि पूरे दोनों को मिला दे, पूरे क्लास के अलग निकल जाई, तो मैथमेटिमेटिकल अबरेज वहाँ पर ऐसा संभब है, कंबैंड अम निक घगाई का ऊब निकल जाता है, उसका फर्मूला है, बट कंबैंड मीडियन का नाम नहीं सुनाओक, आपने कभी, होता भी नहीं है, तो यहाँ पर जो फवर्स्ट्पॉइंट है, यहाँ पर क्या है? कम्बाइंड मेजर्स जो चीज़ मैं लिखा रहा हूं यही सब चीज़ हम लोग आकर देखने वाले भी हैं कम्बाइंड मेजर्स प्रोपर्टी इस अप्लाइड यह यहां पर अप्लाइ होता है में यहां क्या लिखहूगे नॉट अपलाइड बताइं धकंड मीडिया नाम का धुच घुन अब क्म हम थे कंड मेजर्स अप्लाइड इसे प्डू इसगे कुछ और भी नाम है इसको वी लिखो हम लुग तोन बोलते हैं पी डबल ओ एल एल इडी पूल्ड मेजर्स प्रपर्पर्टी पूल्ड मेजर्स एक ही बात कम्बाइड मेजर्स पूल्ड मेजर्स प्रपर्पर्टी इस ही को हम बोलते हैं इस ही को हम बोलते हैं एक और नाम से कि प्रॉपर्टि ये घृबल कि मैंत्मेटिकल प्रॉपर्टि बोलते हैं और यह क्या अप्ला ओगा क्या अप्लाए में अभर ऐह में 전 मैं है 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 इसी को नाम इसी को दुफरा नाम बोलते हैं पूल्ड मेजर्स प्रोपरटी पूल्ड मेजर्स या डिजारेबल मैथमेटिकल प्रोपरटी चलो थोर्ट करी बताओ कमबाइन मिलेगा नहीं कमबाइन मोड नहीं कमबाइन जी एम यह समझे आपको आ गया और कैसे निकलेगा वह देखेंगे परहाई करेंगे उसके बाद ही देखेंगे यह सब कुछ जो बिल्कुल आ जाएगा तो आप आसानी से बना दोगे अब हम लो निकालेंगे उसका प्रोपर्टी सिखेंगे जी एम निकालेंगे उसका प्रोपर्टी एचम निकालेंगे उसका प्रोपर्टी फिर एम जी एम में कुछ रिलेशन होता है उसको निकालेंगे फिर यूज सिखेंगे यूज कहां पर एम अपला होगा कहां पर जी एम कहां पर परिएसे निकालेंगे उसका प्रोपेटी फिर निकालेंगे उसका प्रोपेट्टी तो क्यालकोअशन भी सीखेंगे लिखते हम लोग हेंडिंग इर्थमेटिक मीन से ठीक है यहां पर हेडिंग देदिजे आप एथमेटिक मीन कि अरिथमेटिक दो खें और आप मैटिक मीज दुशची दौनर्फ मेड़ा प़ला फटीक यह tr 좋은 बिदिवीजि constitutional networks इंडिवीजिवण किर स्यूइज क्या पहत्चान है इंडिवीजो श्रीय्ज का कि जिसमें शिरस x दिया होगा अलग से उनरी वरी बाsy इसका मतल्च मतल्च दो बार ईस का मतल्च levar दो बार रही रए इसका मेन क्या होता है कि इसके दो फार्मूला है एक फर्मूला का लाता है डायरेक्ट मेथड डायरेक्ट मेथड खीक है यह क्या बताता है डायरेक्ट मेथड कि सीधा जितने भी एक से सबको जोर लो एंड से डिवाइड कर लो जो आप सबको मालूम है तो डायरेक्ट मेथड में क्या गया एक्स बार यह मीन का सिंबल है यह एर्थमेटिक मीन का सींबल किया एक सबका समय समय समधा जैशंक ऐसे इसमें दो मेफडर मैं बता रहाओ डारेक्ट मेफड क्या बताएट पाता यितने बीवल फैस सबको सिधा जोर तो सिगमा 5 का मतोब समय से औल वहले हैं इसके स्क्म परेंगे है कि सम ओव है कि अल्वेल्यू इसका एक्स एक्स मतब क्या अल्वेल्यू जितने भी वैल्यू जाने के लिए इग्जांपल के लिए मान लो यह एक्स है 4, 8, 10, 6, ठीक है, तो कोई पूशा बताओ, यह कैसा से रीजे, इंडिविज्वल, तो बताओ, यहाँ पर इसका मीन क्या होगा, तो सब का जोर, 4, प्लस 8, प्लस 10, प्लस 6, डिवाइज में 4, कितना आ गया, 8, 4, 12, 22, 28, कितना, 7, सीधा है, डियरेट मेथड, मत्ताओ, सीधा जोर लो, एंड से डिवाइज, इसमें एक और मेथड है, जिसका नाम है, इसमें मेथड, या डिवियेशन मेथड, यह होगे, डियरेट मेथड, दुफरा मैं लिख रहाँ, एसमें में मेथड, एसमें मेथड, में मेथड, ठीक है, यह क्या बताता है मेथड, कि जो भी नंबर से हैं, चार आठ छे दस इन समय से किसी एक को एज़ुम कर लो, की मिन है, जो आप एज़ुम करोंगे न, इससे हट के भी कर सकते हो, आप अपने मन से भी कुछ कर सकते हुए, कि कुछ भी आप एजूम कर सकते हैं अच्छा क्या होता है इसी मैसे को एजूम कर लो ठीक है तो हम लोगों ने एजूम कर लिया लेट करो ए बराबर ए है एजूमर मीन किसको जूम कर लेते हैं एक को एक इसका मीन है कुछ भी कर सकते हैं ठीक है आंसर से में आएगा एट को कर लिया अब हम लोग क्या करेंगे डी निकालेंगे डी क्या चीज है जितने भी एकस है सब मेंसे एजूम मीन को मैनस करेंगे जब हम जितने भी X है, सब मेंसे एजू मीन को मैनस करते हैं, तो बताओ ये वैलू क्या क्या आएगा, यहां देखे बताओ, फोर में से आठ माइनस, मैनस चार कॉमा, आठ माइनस आठ, जीरो, दस माइनस आठ, छे माइनस आठ, साइन चेक करना सही है, पहले X, अब माइनस ए, तो जो X है सब में से, जू मीन एट माइनस कर दो, यहां या दी, अब इस D को क्या पढ़ते हैं, यह मैं लिख रहा हूं, द deviations ये D क्या कर लाएगा ग का deviations आप प्रोम है डी को क्या बोलते हैं जब भी X में से कुछ मैंस करोगे इस्टैट में यह कहीं भी X मैंसे कुछ मैंस करोगे तो हम शोड़ूरा है क्या मैंस कर रहे हैं तो बो लेंगे इसको devsk ब्रोम एस्ट्रयूमीन और जितने भी अगर आप सब में से कोई number minus करोगे तो इसको हम क्या नाम देंगे? deviations. मालता सब में से 5 minus किया? क्या बोलेंगे? deviations from 5. मतला difference from 5. ठीक है? सब में से 6 minus करेंगे, तो क्या बोलेंगे? deviations from 6. ऐसे. यह होगा deviations from 8 या एजूमिन. फिर हम लोग क्या निकालेंगे? sum of deviation. इन deviation का जोर. sum of deviation. इसको निकालेंगे. क्या मिला summation बताओ? इसको पढ़ेंगे हम लोग. इसको पढ़ेंगे. sum of, sum of deviations. क्या मिला? minus 4. साहिए रेखो. यह plus 2 minus 2 कट गया? तो minus 4 बचा. ठीक है? और फिर इतना करने के बाद हम लोग actual mean निकालने के लिए formula apply करते हैं. यह formula है. actual mean बराबर. assume mean plus sigma d sum of deviation divided में. यह actual mean निकालने का formula है. जिसमें हम लोग assume mean क्या रखेंगे? 8. assume mean 8 है. sigma d. sigma d minus 4. n कितना? 4. तो 8. अब 4 by 4 करोगे तो minus 1. क्या आगे answer? answer तो वही आएगा 7. rigid है. rigid मतलब कुछ भी करोगा answer तो वही आएगा. बदलेगा नहीं. समझने में कोई दिक्कत है तो बताओ. कुछ भी एजूम कर सकते हैं. आठ एजूम कर लो. आपने मन से भी एजूम कर सकते हो. तब भी आनफर सेबनी आएगा. दोरो में से कौन सा अच्छा लगा? दोरो में से कौन सा अच्छा लगा? फर्स्ट बाला. लेकिन हो तक क्या है? कभी question आएगा आपको ऐसा नहीं पूछेगा कि इस method से mean निकालो. पूछने बाला को भी पता होगा कि कोई उस method से नहीं निकालेगा, सब सीधा ही निकाल देगा. तो क्या होगा? question ऐसे देगा आपके सामने, अगर आपको second method नहीं पता हो ना, तो फिर आप question नहीं कर पाऊगे. तो second method का क्या importance है? मैं आपको example से समझाता हूँ. method तो ठीक है समझ माग गया. देखो question क्या है? एक question मैं लिख़ा हूँ यहाँ पर. इसी बच्चे ने क्या लिखा है? अच्छा, direct method. बच्चे ने reply दिया है कि direct method अच्छा लगा और यह जेनून reply है. वे बोले दोनों ही अच्छा है, यह आप साइध यह थिंक कर सर की बात, दोनों में तर बता रहे हैं, अच्छा ही होगा, दोनों ही है, यह बात है. अगर सही में देखो, पूछ होगा, तो सब बुलेगा, सर्फ भाला में तो कितना symbol है? लेकिन दुफरे का भी importance है. क्या importance है? अभी समझो. यह देखो, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ. दो टैप्स में question लिखोंगा, n बराबर 10 sigma x-6 इक्वल टू में 15 और मैंने पूछा, x-bar इक्वल टू कितना? x-bar इक्वल टू कितना? अब question के लिखावट से थोड़ा सा आप समझो, क्या लिखा हुआ है या क्या दिया हुआ है? n दिया हुआ है? 10. बताओ, x में से 6 मैंस क्या है? 6 क्या चीज़ है? assume mean x में से 6 मैंस क्या है? 6 क्या है? और x-6 क्या है? डेविएशन x-6 को हम क्या बोलते हैं? d क्या दिया? sigma? d आपको mean चाहिए, तो कौन सा मेंस से निकालोगे? second method से, first method से निकलेगा ही नहीं, निकलेगा लेकिर उसके लिए फिर कुछ और चाहिए इस question के लिखावर को देखती है, आप क्या कहोगे? यह तो x में से कुछ मैंस कर रहा है, यह तो डेविएफन चल रहा है यह तो assume mean बराबर 6 हो गया, फिर x मैंस 6 को हम लोग क्या बोलते हैं? d बोलते हैं न, जो x में से कोई constant मैंस करते हैं, डेविएफन होता है d, इसका मतब हमें sigma d दिया हुए कितना? मैंस 15, और actual mean चाहिए तो assume mean प्लस sigma d by n 6 मैंस 1.5, आंसर इज, तो second method का क्या important से समझ माग गया? अच्छा, जो question मैंने अभी आपके सामने लिखा है, इसका mathematical रूप में लिखा है, mathematically, इसी चीज को मैं statement में बोलके भी लिख सकता हूँ. सेम चीज को ना, यह तो symbol में लिख दिया भी, सेम टैप का चीज हमें statement में भी बोल सकता है, n बराबर 10, फिर क्या लिखेंगे, 410 observations, उसके बाद जो दिया है, उसको क्या परेंगे, sum of deviations from 6 is minus 15, मतब इसी का, इस question को कोई language में भी लिख देगा, तो एक ही बात है, कैसे लिख 10 observations, अब वहाँ पर 10 के जगर TEN लिखाओ 10, ठीक है, for 10 observations, sum of, यह क्या चीज है, summation, summation of deviations, यह deviations का summation है, deviations from कहां से, 6, equal to को बोलेंगे, is, minus 15, question पूछेगा, find, arithmetic, mean, same चीज लिखा, मैंने कुछ नया नहीं लिखा, इतम सेम चीज आप क्या कोगे, 10 observations, तो N बराबर 10 हो गया, deviations from 6, तो 6 क्या हो गया, A, assume mean, a sum of deviations, sigma d, sigma d is, minus 15, sigma d minus 15, तो mean कैसे निकालोगे, वही सेम चीज, तो symbol में भी question हो सकता है, language में भी question हो सकता है, ठीक बात है, अच्छा, कोई student इसको first method से बना, first method से, बन सकता है question, कब, जब आपको क्या मिल जाए, sigma x, क्या मिल जाए, sigma x मिल गया, तो उसको किसे divide कर देंगे, n से, आज एक answer, अब मैं आपको बता रहूं, first method से question कैसे बनेगा, तो ये तो हो गया आपके सामने, ये हो गया method 2 से बना question, कोई इसी question को method 1 से बनाओ, n बराबर दिया है 10, और sigma x minus 6 इक्वल टू कितना दिया है, minus 15, ठीक है, तो first method से मतलब ये हुआ, हमें mean चाहिए, ये formula अपलाई करना, ये formula, बताओ, n तो मालूम है 10, क्या पता चलना चाहिए और, अब इससे sigma x कैसे मिलेगा, कुछ अपना कलाकारी दिखा सकते हैं, तो दिखाओ, मतलब दो second equation है, इसी से sigma x मिलेगा, मतलब जब सिखा रहूं, मैं sigma को apply करोगे, इफ दोनों पे, तो कैसे apply होगा इस सीखना है, इस sigma को लगा तो दोनों पे, sigma x minus, sigma 6 equal to, ठीक बात है, अब sigma 6 क्या होगा, sigma x तो रहनें तो ऐसे ही, बचाए लो, sigma 6 क्यों को पता है, 6 n, sigma 6 का मतलब क्या हमां समझाता हूं, इसका मतलब है, 6 plus 6, बदल नहीं रहा हो, खाली 6 है, sigma foreign मतलब बदल समय संटब, शेक्स गीश, बदल 7, 6 को जोड़ेंगी कितने बाद ? N बार, तो लगा होगा, 6 n. Sigma 2 का मतलब क्या हूं, 2 n. Sigma 2 मतलब है क्या, 2 plus 2 plus 2, अकितने बार ? N लगा थो न को दस पाब जोड़ेंगी, 2 into 10, लोगे तो 2 into n. पर्मानेंटलिया जाओ किसी कॉंस्टेंट का सिगमा क्या होता है तो सिगमा 5 5 n सिगमा 6 6 n तो यह हो गया माइनस 15 और सिगमा एक्स यहां पर एंद मालूम है एंड कितना 10 तो 6 इंटू में 10, 60, मैंनस 15, बताओ सिगमा एक्स बराबर कितना, यह मैंनस 15, प्लस में 60, 45, यहां पर लाके 45 रख दो, तो आंसर क्या आ गया, यह सब इतना रियल सल क्यों हो है, हर तरह से आप त्यार रहो रहे हुए, यह सब जरूरी है, कुछ नया तरीका से पुछेगा, यही से पूछने का तरीका है, देखो, यह और बात है, जारे कोस्टन रिपीट करता है, ऐसा भी हो सकता है, कि 50-45, 40-40 कोस्टन नया हो, तब जैसे मैं पढ़ा रहा हूं ऐसे परोगे तब बनेगा ठीक है मतलब सब कुछ मैं बता रहा हूं इस प्वस कंट्रोल करके रखोगे तब जब बन जाएगा तो पूरा एनलेसिस करके अब ऐसा आपको बुक में नहीं मिलेगा लेकिन मान लो अब मैं आपके सामने कोई भी अब बराबर 10 और सिग्मा एक्स प्लस फाइब बराबर 60 तो बताओ मीन कितना अब मैंने मैंने प्लस फाइब दे दिया तब भी कोशन बन जाएगा हां परस्ट में निकालो सिग्मा निकाल के अंट से निकाल लो कि अब वह नाएगा अज़ा अज़ा करेक्ट बिल्कुल सही यहां से क्या निकला सिग्मा एक्स प्लस कितना सिग्मा फाइब कितना फाइब एन एन कितना है दस तो पचास इकल तू में साथ सिग्मा एक्स बड़ाबर दस तो मीन कितना आ गया सिग्मा एक्स टेन अब आई एन आंसर इज देखो ठीक है तो हम लोग ने क्या सिखा इंडिविजबल सिरीज का मीन कैसे निकलता है इंडिविजबल सिरीज का मीन कैसे निकलता है यह समझ मा गया न यह सिग्मा एक्स यहां यह सिग्मा फाइब कितना होगा फाइब अब हम सिखेंगे एटमेटिक मीन आफ कि इसक्रीट सिरीज कि लेकिन इंडिविजबल सिरीज में कुछ और भी चीज है इसको नोट करके मैं बताता हूं कि इंडिविजबल सिरीज में मालो आपके सामने कोई कोश्चन दे दिया यह से करता हूं मैं पहले लिखी देता हूं ऐसे लिखोगे फर्स्ट एटमेटिक मीन और एड़ डॉट पी डॉट इसलिए प्लस टू एसे या प्लस 3 फ्लस थरी दो दो के बाद 3 करो 5 3 प्लस करो 8 तीन प्लस करो ग्यारह क्या बोलते इसको एपीशिरीज या प्लस करो या मैनस करो तो एप्लस किर्यज क्या होते पता है यह मैं बता रहा हूं यह टेक्निक पता होना चाहिए फॉस्ट प्लस लास्ट बाइटू करने का मतलब मैं एक्जाम्पल भी साथ में बता देता हूं कोई पूछे आप से एर्थमेटिक मीन और दो पांच आठ एग्यारह डॉट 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 एक सो बाइस इसका मीन निकालो कितना है का अंसर है काल कॉलेटर यूज कर लो कोई दिकत ने हाँ दिमार्ट पर जोड़नी देना है कैल कोटर यूज कर लो दो प्लस 122 इक्वल डिवाइड में 262 अचा अब यह नहीं पता होता तो आप क्या करते कुछ लोग तो बिल्कुल ही छोड़ देते यार सारे तर्म तो दिया ही नहीं यह बांके गार के बाद 14 आएगा इस अब आएगा बड़ी मुस्किल कोशन लग रहा है अज इसको एप इस इसली जो उसका में किया निकालेंगे फॉर्स प्लफ लास्ट बाइड तो लिखते यहां पर आंसर आंसर होगा यहां पर यहां पर अथे मैंटिक वेराबर फर्स हो गया तो लास्ट होग है 122 डिवाईड में 2 सौल करेंगे तो क्या आंसर शिक्वा ऑट था तीक है वन टू थ्री कहां तक एन तक इसको बोलेंगे इसको बोलेंगे फॉस्ट एन नेच्रोल नंबर यह ना एक दो तीन चार कहां तक एन तक तो इसको बोलेंगे कि इसको बीकितना होगा किस लॉजिक से यह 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 दखना एक से लेकर एन तक कोई भी यह उसका मीन कितना होगा एन प्लस वन बाई तू सीम लॉजिक से यह बन गया है कि ओके कि यहां पर कि एक ची और बताओ कि या फिर इसको हम लोग डिस्कृट सीरीज में करेंगे कि एक मदू को हमने क्या लिखा है फर्स्ट लिखा है इन्डिवीजबल सीरीज ठीक है अब यहां लिखते हैं सकेंड। इसकृट सीरीज नोट में बस यह दो नोट हो गया है आप लिखोगे सकेंड है एटमैटिक मीन और कि डिस्कृट सिरीज इसकी स्रीज का एक में किया होगा तो इसमें बस आपको एक ही फर्मूला सीखना है इसमें एर्थमेटिक मीन का फर्मूला होगा सिगमा तो वैसे आप देखना यह है और नीचे में क्या होते हैं यह किसका फर्मूला है इन्डिविज्व सिरीज का इसका फर्मूला है तो जब डिस्कीट सी जाएगा ना जहां फिरिक्वेंशी आपको फिरिक्वेंशी मल्टिप्लाइम आएगा सिगमा एफएक्स डिवाइड में यहां पर एन का मतलब क्या होगा है भी समैसे करो जाहां भी सिपक्वेंशी है तो इन्डिवीज्व सिरीज से फर्मूला बना जहां सिगमा आपकूर्बंच आजेगा बस इस च्शियंआ एफएक स्बाइट चीएफ देख लेते हैं हैं नहीं है यह नोन दाप आपनल के यह मालों डिश्कीर स्रीज हो एक्स थे G1 22345 आए और बगल में फिरक्वेंसी एप स्टॉच्वेंसी एगदम सेम में पूछा कि मीन निकालोो इसका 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 ए्रभी मेंन निकालना है है ठीक है हमते क्या करेंगो एफ आरह को मल्तिप्लाइ है यह मल्तिप्लाइए करूँड एंटॉए इकस बोane M эпाड मल्टिप्लाइए है SAT इसको जोरेंगे इसका जोर 50 बताव एन बराबर कितना एन एन बराबर 5 नहीं एन कितना येस एन बराबर फिर्क्वेंशी का जोर 15 फिर्क्वेंशी का जोर ये एक प्लफ दो प्लस तीन प्लफ चार प्लस पाँच एन कितना 15 एन कैसे निकालोगे फिर्क्वेंशी का जोर बताव मीन बराबर क्या मिला सिक्मा एफ एक्स पश्पन डिभाइड में 15 इसका अनफर आपको ऐसे मिल जाएगा 5 से काटना है 11 बता तीन या जो आप बोल लो कर दो कोजी कतने कितना 3.66 6 7 11 डिभाइड में 3 बोलो क्या बोलो एक्स और एफ हाँ मतब एक मद को क्यों ऐसा क्यों एक मद एक मद साइद आप अपने आप समझ आओगे ये बुलू सरकल दिख रहा है ना ये कोश्चन है इस पर कोई कोश्चन माक नहीं लगाओ गया आप जो बुलू फरकल में है ना एक्स दिया हुए एफ दिया हुए एफ दिया हुए अथमेटिक में पूछा है अब कोश्चन लिखना बला कामरजी उसने क्या लिखा हाँ वो तो मैंने लिख दिया है जो बुलू सरकल में है अब समझ बागे ना बात कोश्चन है बिल्कुल कुछ भी हो सकता है लिखना में कितना आ गया 3.66 अच्छा अलग भी हो सकता है इसमें गलती होता है जैसे हम 5 तक लिख रहे हैं गलती क्या करते लोग n बराबर 5 ले लेते हैं यह गलती नहीं करना इसलिए मैं बता रहा हूं ऐसा यहां अच्छा यहां पर भी एक कर लो लिख रहे थे इसको लिखो लिखो मतलब डिस्कीर सीरीज में कोई अलग-अलग फ्रिक्वेंसी दे जो भी दे आप एफ इंटु एक्स करना उसको जोड़ लेना एन से डिवाइड कर देना ठीक है अब यहां पर मैं क्या बता रहा हूं यह कोश्चन देखो ध्यान से यह कोश्चन एक से लेके पांच तक है किसी को मैं ऐसे लिख रहा हूं एक्स बडाबर 1 2 3 4 कहां तक है यह एन तक और चांस की बात है फ्रिक्वेंसी इक्वल टू दा रिस्पेक्टिब वेरियेवल के इक्वल है फ्रिक्वेंसी यह इसका पूछ लिया एट्थमैटिक मीन कितना है ठीक है तो इसका हम लोग क्या करते ह हैं और आप लोग इसको याद रखोगे तो जड़ा अच्छा रहेगा कैलकुएशन कैसे होगा तो यह देखो मीन बराबर होगा कि सिग्मा एफएक्स डिवाइट में सिग्मा रही होगा ना फर्मूला अब बताव सिग्मा एफएक्स का मतलब क्या इंट न इंट टो तु थो। तु थो। स्वाइट टी थी थीवाइट प्रण्टफंड फोर इंट उन जन एं प्रहिएट 110 डिवाइट में सिगमा एफ एफ मतलब वन प्लस टू प्लस थ्री प्लस फोर कहां तक एन तक पहले इतना जो लिखा मैंने यह आपको समझ मागिया होगा मैं आपको दोबारा समझाता हूँ फर्मूला जो यह कॉंट से बले बताओ डिस्कृरीट एक्स और फ्रिक्वेंची है तो डिस्कृरीज है मीन का फर्मला यह होता है अब एफ एक्स का मतलब क्या है इसका मुल्टीपलाई आ सिकमा मतलब उसका जोड यह मुल्टीपलाई कर हमेक्सीं बतै और 1 2 3 सबकर लैं समयशन ऑब इसका समयसन का ऊथ चैप्टर जैने एपापड में उसका प्रशन होता ह्ंट वह फिलाल यह करना तो यादि होता है यहां पर लिख देता हूं आप सब भी स्कों अच्छे बच्य कतर याद कर जाओंगे हो तो सुमेशन का फर्मूला क्या होता ही तो यह जो सभी समेशन पले बता हूं नचे बता हूं simple summation कितना आता है यह formula होता है n n plus one by 2 तो यह result लिख दिया यह यादी करना होता है natural number का summation क्या होता कोई बोलेगा एक से लेके 50 तक का जोर बता हो क्या बलोगे 50 into 50 में जोर दो एक क्या बन डिवाइड में 2 n n plus one by 2 यह formula है तो जल्दी निकल जाएगा एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार ठीक है समझ गये तो formula याद करना है फैदा है कोई चीज भाष तभी हो सकता है ना जब चीज याद रहे ठीक है आता है तो निकाल दो कैसे तो किताब सब देखोंगा उसके बाद बनाऊंगा ठीक है तो फिर दिकत होगा ओके स्कॉाइर का समयसन क्या होता आ एसकॉयर का समयसन न 2n, n plus 1, 2n plus 1, डिवाइड में 6, यह दोनों रिजल्ट होता है, अब ऐसे करके हम बना रहे हैं, तो इसमें टाइम लग रहा है, इसका हम क्या करें, आंसर निकाल देंगे, जितना x है, उतना ही फिर्क्वेंची है, उसका मीन पूछे, एक से लेके 20 तक हो, चाहिक से लेके 50 तक हो, तो हम लोग कभी कोई derivation नहीं करेंगे, सीधा फर्मूला में रख क्यांट पर निकाल देंगे, अब बताओ, डिवाइड करने पर क्या होगा, कैंसिल कैसे होगा, पता चल रहा है, देखो, यह कट गया, यह भी कट जाएगा, तो यहाँ पर हम नहीं काट रहे हैं, यही चीज आपको याद कर जाना है, क्या रिजल्ट है, टू एन प्लस वन बाइधि ये बिलकुल याद कर जाना है, लेकिन यह किसका अन्सर है, उस को भी याद रखना है, ठीक है, असाना कि अन्सर याद हो जाए, कोस्टन क्या था पता नहीं, बस एक्स के आओंगे नेच्टरोल लंबर फिर कोई पुछेगा देखो अब फर्मूला बना टू एन प्लस वन बाई थी अब इस चीज को आप यहां भी अपलाई कर सेकते हो एक लेकर पांच तक इस कोश्चन में भी आप अपलाई कर सकते हो बताओ कोई पुछेगा इसका मी टू एन टू इंटू में पांच दस प्लस वन ग्यारा दिवाइड में तीन एक आरा बटा तीन आंसर मतब यह डीजल कहां अपलाई करेंगे जब ऐसा कोश्चन हो एक जितना है नेचरल नंबर फिर्क्वेंची भी एदम से मैं उसका मीन कुछे लिखा एक दो तीन से कहां तक 20 तक फिर्क्वेंची भी से में एक दो तीन कहां तक 20 तक पुछेगा मीन कितना तो बोलो आंसर टू इंटू में एन बीस तक है तो इंटू में 20 चालेश एक जोड़ दिया एक तालेश दिवाइड में तीन तो यह इतना जल्दी बन जाएगा अट डेडिवेशन करेंगे तो आप देखी तो यह थोड़ा सब फास्ट होगा कि अधि यह थे हैं ऐख वबला है कि बोलो बोलो सब्सक्राइब का अगा अगर होता यह इतना बड़ा कोशन होता क्या करते हैं , फिर वह में अलग अलग निकाल के पर दा कrikате कोई रास्ता नहीं तो एक्जाम में ईतना बड़ा नहीं पूछेगा अब पुछे गाए अलग अलग फिर्क्वेंची देगा न अब तुभी बताओ न अगर एक्स देदिया माला बहुत बढ़ा अब फिर्क्वेंची देदिया सबका अलग अलग वह भी बहुत बढ़ा कोई टेक्निकी काम नहीं करेगा अगर पूछ लिया वाई चांस तो उसको बस बाइबाई करें आगे बढ़ जाना अगर मालो कोशन ऐसे देदिया दो पांच आठ दस पंदरह बीस ऐसे करके वह फड़ा फिर्क्वेंची देदिया अलग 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 निकालो कोई तरीका नहीं है अलग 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 जोड़ते के बाद दिभाइड करोगे तभी जाकर निकलेगा नो नो सॉटकॉट अगर कि मैं बोला हूं कि दलदल में नहीं जाना तुम बढ़ा नहीं से मुझे ठेल दीजिए मैं बोलो नहीं जाना तुम नहीं ठील दीजिए मुझे अरे ऐसे कोशन बिल्कूल नहीं पूछेगा ठीक है बाकी बाकी यह बता तो दिया यह बता तो दिया सब को अलग अलग मल्टिप्लाइं करना सबको अलग अलग मल्टिप्लाइं अलग अलग जोड़ा चार एक पांच ठीक है पांच में नौ प्लस करेंगे ऐसे करके यह फश्पन फिर इसको जोड़ा एक प्लफ दो तीन तीन छे चेज़ार दस पांच पंद्रह ऐसे करके पिडिवाई करोगे बता तो दिया अब इसी दिस्कीर स्रीज का भी कोशन हो गया अब लिखोगे तीफरा फर्मूला इस मैं आफ कौन सा स्रीज अज येस एर्थमेटिक मीन आफ कॉंटिनियूस स्रीज अच्छा तो इसका फर्मूला पहले बताते हैं कि मीन का फर्मूला क्या होगा यह देखो सिगमा एफ इंटू में एक्स के जगए आएगा मीड पॉइंट कांटिनर स्रीज के साथ याद करो दस से बीस बीस से तीस ऐसे वहला न क्या आगा सिगमा एफ एम डिवाइड में तो मैं आपको समझाने के लिए एक चोटा फेक्जम पर बताता हूं और प्रैक्टिस के लिए बुक से हम लोग प्रैक्टिस कर लेंगे देखो यहां पर यह यह 10 से 20 यह 20 से 40 यह 40 से 50 क्या यह कांटिनर स्रीज है यह frequency यहां पर ले लिया हमने 2 यह 5 यह 3 इसका मीन निकालना भचे इसका मीन निकालना है सबसे पहले बताओ टोटल एन कितना कितने पर्षान है फिरक्वेंशी का जूर कितना है अब हमें क्या चाहिए सबका समेशन सबका समेशन उसको दस से डिवाइड करेंगे तो में आ जाएगा अब देखो फर्मूला के पीछे लॉजिक क्या है इसको समयना सिग्मा एफ में सि सिग्मा एफ तो 10 हो गया 10 से डिवाइड करेंगे किसको सबके समेशन को एक धियान से सुनना जो मैं बता रहा हूं दस और 20 के बीच में कितने वैल्यू है दो वैल्यू है पाहला वैलू किसके इक्वल है किसी को दिख रहा है कि पाहला कितना होगा अदूफरा कितना होगा मुझे और दिख रहा है दो भेलु क्या होगा हमें नहीं नहीं पता फिर उसको जो रहीं कैसे खरतर समय लिया गया एक जंब्सएंदियू नेकाल लो में प्रतितना ही हमें 15 है और यह गया पहला भी 15 है किसी भी क्लास में जितने भी वैल्यू है सभी के सभी वैलियू उस क्लास के बोलो मेड वैल्यू के एकवल है ऐसा एजम्शन लिया गया है तो हम लो क्या निकालेंगे हाँ पर मेरे वैल्यू इसका मेरे वैल्यू 15 इसका 30 और इसका 45 बता दूफरे क्लास में कितने वैल्यू है 5 5 और किसके एक्वाल है तीसके एक्वाल है ऐसा अजम्शन लिया तभी हम जोडेंगे तो मल्टिप्लाइ करें जोड लेंगे पांच इंटू मैं 30 तो कोशन तो बन जाएगा कोई दिकत नहीं अब मल्टिप्लाइ करो एफ इंटू एम यह 30 150 135 इसको जोडेंगे तो सिग्मा एफ इंटू एम कितना आएगा 165 165 प्लस 150 पचास एक सो पैंसट प्लस एक सो पचास इक्वल तीन सो 15 बता मीन बराबर कितना कि 315 डिवाइड में दस एक तीस पॉइंट पांच कोशन तो बन गया बट इस कोशन को बनाने में हम लोगों ने एक एजम्शन लिया है क्या एजम्शन लिया है फिर से बोलो इन ग्रॉप्ट फिर्क्वेंशी डिस्ट्यूबूइशन मैं लिख दूंगा असा करता हूं लिखी देता हूं लास्ट मैं 135 है हां 45 इंटू मैं तीन भी कर लो यहां पर क्या नोट करोगे यहां नोट करने वाली बात है त्योर्टिकल नोट है इन इन ग्रॉप्ट फिर्क्वेंशी डिस्ट्यूबूशन है कि नहीं अग्रॉप्ट फिर्क्वेंशी डिस्ट्यूबूशन it is it is assumed that each value of a class of a class is equal to equal to class mark class mark किसको बोलते हैं वही class mid value को सोनु स्वर्मा चैट बॉक्स में लिखो जो पुछना है क्या चीज है अच्छा यह है अच्छा डबल क्लास करो क्लास करते हैं कभी-कभी लाइब होके देखा करो क्या पता की ठीक है क्या जिखा समझाया होगा किसी भी क्लास में जितने भी होते हैं सब्सक्राइब कर फिर्यक्खांशे इक-डाथ मार्क और कोश्चन थ्रिट कल होगा ये सकेंड चेप्टर में चलो मुझे आप बताओ कोश्चन नमबर फोटी वन का अंसर क्या होगा बोलो बचे क्या होगा कैसे अच ow प्रेजएंटेस अप्रेल सबस्क्राइबगेशन होगा किंहें इसकैटरनेंस का मतनम कि कितना वा हुआ है यह नाम आए बैडियस सट इस पर्सन मतब सब्सक्राइब कितना भिखडा हुआ है सकांपर नहीं होगा अ डुफरे क्या लिख लोकेशन आफ दाउब्जवर्बेसिन यही निकालते हैं तो सेंटर टेंटर लोकेशन आफ दाफ दश्री थी थी ऑफ जिसर बोलो आँ हुआ है ठीक है देखो वाइल कंप्यूटिंग एथमेटिक मीन किसमें ग्रुप फ्रिक्रेंशी डिस्टुबिशन में जो भी किया था विए जूम क्या हम लोगे जूम करते हैं किलियर कॉंसाप्शन सी ओल वैल्यू ऑफे क्लास और इकवल टूदा मीड वैल्यू आप डैक्लास इदम सही है यह जूम करते हैं को सब्सक्राइब आपके सामने ठीक है कि अभी जो अरे बच्चे अभी जो मैंने इतना मेहनत करके लिख भाया है यह जूम करते हैं इस क्लास में कितने वैल्यू है पांच अब पांच हो किसके एक्वल है तीस यह इसका मीड वैलू के एकवल यह जूम करते हैं किसी क्लास में जितने वैल्यू है सब उस क्लास के मीड वैल्यू के एकवल है यही कोश्चन देखावा देखो आप कोश्चन देखो वाइल कंप्यूटिंग एथमेटिक मीन फ्रॉम ग्रूप फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रिबूशन विए जूम करते हैं ऑप्शन सी सीधा पर फुर्टि-थी यही बना लो श्योडी का कि क्या कॉस्चन कॉन सा स्टेट्मेंट इसमें से रॉंग है विच वन इज रॉंग है मीन इजसेद्थी डिफाइंड गलत सही है को कई गलत कौन मेन इस नॉट एफेक्टेज क्यों इस तो एफेक्टेड होता है कि कि अपसंट सी मेन हैं फ्रॉपटी तो सही है मीन का मैंजमेर्टर प्रॉपटी होता है ना कॉम्भाइन बाला कॉन तो जो थियोरी मन लिखवाया अगर आप धंग से एक बाप पढ़के दिमाग में सेट करो तो फिर आप कुछ पढ़ने के जोवत नहीं पढ़ेगा और नहीं तो फिर पढ़ते रजाओगे एक लास में धंग से देख लो तो फिर कोई दिकत नहीं होगा यह कोशन आपका हो ग अब ऐसे कोशन एक जाम में पुछने का बहुत काम चान्से एक पर्फेंट चांस है फ्रालेंदी होता है है कम चांसे से पॉषन नहीं आएँगए बट हम लोग के लिए अभी कर लेंगे पूछ जदा करके जाओगे तब ही तो चांस जदा होगा करने का क्या पूछा है मीन में निकालो और क्या निकालो मीडियन सुनो एक मर्ट एक्जाम में मालो कोशन आ गया मैंने आपको बताया कभी अभी क्या बताया मीन कौन सा यह ग्रूप फ्रिक्वेंशी डिस्टुबिशन मीन और मीडियन देखो चारों देखो यहां मीन कितना है तीस यह यह अलग यह मीडियो देखना इसके बीच में गया एक है यह एक है करना मीड भैल्यू सिधा इससे भी निकल जाता है मिडियो लिमिट का जोर बाइड तू से भी आता है एक खटम करके बॉंडरी को जोर के दो से सतारी बाइट करते हैं तब यह से मियाता कि मैं जो बोल लों समझ मार रह 9.5 क्लास लंद कितना सब का कि लाइस के कितना है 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 तेंडे निकलता है बॉंडरी से अगल से कोई नाइन बोल रहा है नाइन नहीं है क्या है इसका लेंध तेन क्लाफ लेंद का फर्मले याद करो अपर बॉंडी मैनस लोवर बॉंडी एक मीट पॉंट कितना निकला 9.5 अगला कितना होगा 19.5 अगला 29.5 लेंद जोड़तो जो न या तो निकाल दो अलगल सबका तो सबका अलगल निकाल लोगा समयधाज नहीं है एक निकल गया अब याद करो मीट पॉंट के बीच में जो गैप हो तब कितना होता है लेंद के इकवल क्लाफ लेंद कितना है दस दफ जोड़तो जो 9.5 19.5 29.5 39.5 49.5 चेक कर सकतो मीट पॉंट निकालेंगे कैसे देखिए तो समयधार के लिए इसारा काफी यह सारा बता दिये और जो और जिसको मैंने फिर्क्वेंसी लिखा हो सही है अब हम लोग क्या करेंगे इसका मीट वैलू निकालेंगे अच्छा को क्यों निकालेंगे मिलू हमें मीन चाहिए चाहिए फिक्वेंसी डिस्टूमिस है मिन का फर्मला किया था सिग्मा एफ इंटु में मीट पॉंट चाहिए इसका मीट पोइंट कितना होगा तो फाइब प्लस फोर्टीन नैंटीन बाइटू कर लो कितना निकला नाइन पॉइंट इसमें कोई दिकत अचा किसी के मन में कोशन आ रहा होगा इसमें निकाल लें यह गैप खतम तो किजिए मैं बोलना चाहरा हूं गैप खतम कर दो कभी न तब ही आंसर से मिए आएगा लिमिट से भी मीट पॉइंट वही आता है और बॉंडी से भी वही आता है अचा एक निकल गया अब इसको जो तो आराम से कल्कुटर में 15 प्लस कि 24 दिवाइड में 2 कितना आया 19.5 और अब मैं क्या बोला हूं कि ऐसे जोर जोर के क्यों निकाल लो इसका क्लास लेंथ कितना है 10 क्लाफ लेंथ 10 है याद है न तो क्लाफ लेंथ 10 है तो मीड पॉइंट में भी तो गैप 10 कहीं होगा मीड इसका सब्धेंट 29.5 इसका सब्क्रेंट 29.5 मेलों इसने सब्सक्राइब अगरgrade taxes अब हमारा इसको मिल सब्सक्राइब सितना से किसके रिवाइड आप करें और यह साथ औरOs salari7 156 158 त्रबीच और एक-डस अब हमें और का चाहिए एप सिगमा एफ इन्टु एम मैं बोल लहाँ अगर यह कोस्टन एकजाम में आ जाए तो कम से कम चीज लिखना है ऐसे लिखना है इसे करना अब इसको मुटिप्लाइ करेंगे और एड करेंगे तो देखो मुल्टिप्लाइ और एड करने का तरीका क्या है ओके तो मैं क्या बता रहा हूं यहां से आपको दिखाई नहीं देगा इस सारे से आप देख लेना दस मुल्टिप्लाइ में यह दिखेंगे 10 मुल्टिप्लाइ 9.5 एक्वल इतना रही अगला मुल्टिप्लाइ अठारा मुल्टिप्लाइ 19.5 एक्वल कुछ और मत करना एकवल करता जो अगला मुल्टिप्लाइ बत तीज मुल्टिप्लाइ 29.5 एक्वल इक्वल करके छोड़ दना बास अगो सनो करता है फिर क्या है 26, multiply 39.5, equal. फिर 14, multiply 49.5, equal. Last, 10, multiply 59.5, equal. हो गया equal? अब सबका जोर चाहिए, तो जीती दबा दो. जीती का मतना होता है, grand total. उन सबका जोर. जोजो इक्वल किये, इस इंटो इस इक्वल किये, इस इंटो इक्वल किये, इक्वल पर जो जो मिला ना उसका जोड चाहिए तो जीटी का बटन है क्या मिला 3705 चेक करो क्या क्या करना एम प्लस सब्सक्राइब करो अभी चेक करो जिसमें जीटी नहीं क्या करोगे इकवल के बाद M प्लस इकवल M प्लस मतलब एक जगा जोर रहे हो M प्लस का बटन है उन सब का जोर के लिए MRC का बटन है MRC सब का जोर आएगा जैसे आप करोगे तो यह निकला 3705 इसको डिवाइड करोगे 110 से तो 33.68 कौन सब्सक्राइगा ओप्शन सी इस तरह का यह जीटी वला फंक्शन एम प्लस बला फंक्शन एम मैंस बला फंक्शन आप सब को आना ही चाहिए इसके बेगार कुछ नहीं है यह जीटी वला फंक्शन यूज क्या आपने देखो चेक करके आ रहा है तो आप लोग क्या करोगे इसके उपर अप्लाई करो इसमें भी क्या पूछा है मीन एंड मॉड तो भी नहीं पड़ा है मॉड को साइड करो मीन निकालो इसका मीन निकालो पहला मीट कितना है गा 350 प्लस 369 एक्वल डिवाइड में टू एक्वल यह निकला 359.5 ठीक है हूँ कितना कितना सब का क्लासल कितना नइटीन को ट्वंटी बना दो 90 नहीं बोल cavalcor का डिफेरेंस होता है फ्रष् right पोट आपर बॉंडरी में से लोवर बॉंडी करते लाक्लासलेंध बॉंडरी के डिफेरेंस अ इसलिए आथ dato इस इसलिए हम लोग ऐसे काम चला लेते हैं तो क्लास लेंग कितना 20 तो कैसे क्या करोगा सब में 20-20 एड़ करो थिरी तो सेवन्टी नाइन पॉइंट फाइब थिरी नाइन पॉइंट फाइब ये चार सो पॉइंट फाइब चार सो थर्टी नाइन पॉइंट पाइब चार सो फिप्टी नाइन पॉइंट पाइब अब मीन चाहिए तो कैलकॉट्र यूज़ करो जीटी है तो जीटी यूज़ करो एम प्लस एक प्लस उसको निकालो एन जिससे डिवाइड करेंगे उसको निकालो एन कितना 15 प्लस 27 प्लस 31 प्लस 19 प्लस 13 प्लस में छे कितना हुआ है है एड करो क्या क्या चीश है है में प्लस इस भी नहीं किस में फोन भी नहीं नहींना कि यह लॉट तो क्या कुटर है ना फोन तुरे रेलोड है क्या कुटर से करना है कि फोन से नहीं कि फिर्क्वेंशी को जोर के बताओ कितना कोई 111 अब निकालो क्या बोलें बोलो आप समझे नहीं नहीं यहां से लेंद कितना आता है यहां से लेंद कितना आता है इससे तो हम नहीं करता है गलत है यह सही है मीड पॉइंट यहां से भी आजाता है यहां से निकलता है नहीं नहीं यहां से नहीं आता है तेन बोलों आप यहां से निकाले कोई कि आता है इसे क्लास लेंद कटा उसमें अपर बॉंडि मैंनस लॉर बॉंड लिखा था लेंध हमेशा बॉंडरी के डिफ्रेंस निकालोगे इसे लिए युझ नहीं करना है हम लोग जब भी करते हैं तो लिमिट से नहीं करते हैं बॉंडरी से ही करते हैं ठीक है वहीं कर यहीं तो है इस तो नहीं है इस अधिया अभी की बात करों घर पर तो सब के पास होगा इस कैलकुलेटर है ना देखो एक कैलकुलेटर आपको तो खर्ड़ना ही पड़ेगा और उसके उपर प्रैक्टिस करो वहीं कैलकुलेटर आप एक्जाम में भी लेकर जाओगे ठीक है तो मैं मल्टिप्लाइ करता हूं और यहां पर लिखता हूं यह आया कितना 111 ठीक है अब अब क्या निकालेंगे देखो सिगमा एफ एम तो रिफरेंस के लिए मैं पड़ता हूं 359.5 मल्टिप्लाइ में 15 एक्वल अब एम प्लस करेंगे तो टाइम लेगा तो इतना ही से हमरा जीती है तो काम चिल जाएगा दुफरा है 379.5 मुल्टिप्लाइ में 27 एक्वल 399.5 मुल्टिप्लाइ में 31 एक्वल 490.5 मुल्टिप्लाइ में 19 एक्वल 439.5 मुल्टिप्लाइ में 13 एक्वल 459.5 मुल्टिप्लाइ 6 एक्वल GT यह मिला 4 4 4 6.6 4.5 यह मिला हुआ है अब इसी को करदें में डिवाइड करेंगे डिवाइड बाइ 111 इक्वल यह मिला मीन 400.58 400.58 क्या चीज ओह अच्छा अच्छा सौरी ऑप्सन भी या ऑप्सन अब इस कोस्टन में मीन से फैफला नहीं हुआ मीन से फैफला यहां पर मौड निकालेंगे तब फैफला होगा ठीक बता रहे हो मुझे लगा कि हो गया साइड ठीक है यहां पर मीन आ गया अब इसका फानल आंट से पता कब चलेगा जब मौड सिखेंगे मुझे इस कोस्टन के पीछे बताने का की परपस है जीती बला एम प्लस बला फंक्शन आपको समझ में आना चाहिए घर जाके जरूर चेक कर लेना ठीक है अब आपको सीखना है नहीं एक चोली क्या है न देखो मीन कितना निकला मीन निकला 400.58 जो बी में भी है और सी में भी है तो जब तक मौड नहीं निकालोगे तब तक इस कानफर पता नहीं चलेगा तो जब मौड सीखेंगे तो पता चल जाएगा इसका तो फिलाल आप लोगों ने कैलकुलेशन सीख लिए अच्छा से ठीक है बढ़ियां से रिवाइज करना भी टाइम आ गया दो दिन का जितना स्टाइट है सुरू से लेके आखरी तक पुरा रिवाइज करना फिर आम लोग आगे इसी से कंटिन्यू करेंगे ठीक है ओके थाइंकि सो मच बाकि जिसको जो दिकत हो कोई डॉट कोशन कुछ हो तो बिल्कुल पूछ के जाना पूछ के जाना झाल